Uttar Pradesh के इस बार 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ा फैक्टर अगर कोई होगा तो वो युवा वोटर होंगे, क्योंकि छह करोड़ से ज़्यादा युवा वोटर Uttar Pradesh में है और बीजेपी की कोशिश है कि कैसे युवाओं को पार्टी के साथ जोड़ा जाए। इसकी ज़िम्मेदारी दी हुई है पंकज सिंह को, जो नोएडा से विधायक हैं, युवा मोर्चा के प्रभारी हैं। पंकज जी, कैसे युवाओं को साथ लाएँगे? सबसे बड़ा अगर हम कहें फैक्टर है, छह करोड़ से ज़्यादा युवा वोटर है।
देखिए, लोगों का, युवाओं का विश्वास भारतीय जनता पार्टी की तरफ है, योगी आदित्यनाथ जी की तरफ है, प्रधानमंत्री जी के प्रति है। तो सबसे बड़ा तो मैं समझता हूँ कि अपने आप आज का यूथ हमारे साथ है, क्योंकि यूथ ने हमेशा सच्चाई की, हमेशा ईमानदारी की, अच्छे सोच की, साफ नीयत की बात की है और जो इसके साथ रहता है उनके साथ यूथ रहता है। तो हम स्वाभाविक रूप से, और देखिए 14, 17, 19 में जो सफलता भी मिली है वो नौजवानों के साथ आने से ही मिली थी। तो बड़ों का होश और नौजवानों का जोश दोनों के मिलाप से ही पार्टी लगातार आगे बढ़ रही है। और जहाँ तक रही संगठनात्मक स्तर पर, तो अनेक युवोत्थान कार्यक्रम से लेकर युवा सम्मेलन कराने तक हम सब लोग काम कर रहे हैं और नीचे अपने शक्ति केंद्र से लेकर बूथ तक युवाओं की एक मजबूत टीम हमारी खड़ी है, जो 2022 की सफलता का एक नई इबारत वो लिखेंगे।
युवा मोर्चा को ज़िम्मेदारी मिली थी 10 लाख नए सदस्य जोड़ने की, और अभी तक आप कह रहे हैं कि 11 लाख सदस्य जुड़ गए हैं।
हाँ, जो हमारे ये खुशी की बात है कि जो लक्ष्य था हमारा उससे ज़्यादा, क्योंकि कई बार बीच में लगता था कि जो लक्ष्य हम लोगों ने हासिल किया लिया है वह अचीव करेंगे कि नहीं, लेकिन यूथ ने फिर से हमेशा की तरह एक बार फिर से ज़बरदस्त काम किया है और जो लक्ष्य है उससे अधिक जगहों पर हम लोग पहुँचे हैं। और लगभग सत्ताईस हज़ार जो हमारे शक्ति केंद्र हैं, जहाँ पर मेन बॉडी के हमारे जो संयोजक प्रभारी बने हैं, तो उसी प्रकार से हमारे युवा मोर्चा का भी शक्ति केंद्र तक हमने संगठन को खड़ा किया है।
आप यंग हैं, नोएडा से विधायक भी हैं, राजनीतिक परिवार से भी हैं, अखिलेश यादव भी यंग हैं। वो बार बार ये कह रहे हैं कि उनकी रैलियों में जो भीड़ जुट रही है, यात्राओं में भीड़ जुट रही है, वो कह रहे हैं कि ये संकेत है 22 में इनकलाब होगा, बीजेपी सत्ता से बाहर होगी।
देखिए, यंग तो हैं, लेकिन मैं जब यंग या यूथ की मैं बात करता हूं तो सिर्फ एज से नहीं बल्कि सोच भी होनी चाहिए। और यूथ हमेशा बात करता है इंक्लूजन की, वो डिवीजन की बात नहीं करता है। यूथ हमेशा बात करता है साफ नीयत की, वह गलत या नीयत में खोट जिनकी होती है उनको वो दरकिनार करता है। यूथ हमेशा संघर्ष की, साहस की, ताकत की बात करता है। और तो मैं समझता हूँ इसमें अखिले इसमें अखिलेश जी या समाजवादी पार्टी कोसों पीछे है। तो इसीलिए, और वैसे भी मैं मानता हूँ कि जो लोग ऐसे लोगों के नाम पर वोट की अपेक्षा करते हों, जिन्ना जैसे लोगों के नाम की पर वोट मांगने की हिम्मत रखते हों, मैं समझता हूं कि ऐसे लोगों की हिम्मत को एकदम आ, दरकिनार करने की सोच आज हमारे Uttar Pradesh का यूथ रखता है और ये जवाब देगा भी कि ऐसे लोग जिनकी वजह से हमारे देश के जवान, हमारे देश के हज़ारों हज़ार लोग अपना परिवार, अपने परिवार के लोगों को और अपने जीवन को भी खोया है, ऐसे लोगों की जिनकी वजह से हमारे देश का डिवीज़न हुआ है, ऐसे लोगों का नाम लेकर वो समाजवादी पार्टी के नेता वोट हासिल करना चाहते हों, इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण और इससे ज़्यादा नीयत में खोट और क्या हो सकती है।
लेकिन अब तो अखिलेश यादव के साथ चाचा भी आ गए, मुलाकात भी होगी, गठबंधन भी हो गया, इससे मुश्किल नहीं होगी बीजेपी को?
अब देखें, आ गए हैं,कब तक साथ रहते हैं, नहीं रहते हैं, कितनी बात बनती है, अब ये तो अलग विषय है। और वैसे भी बनती हो बिगड़ती हो उससे भारतीय जनता पार्टी पर कोई असर नहीं पड़ता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी तो सच्चाई के रास्ते पर आगे बढ़ी है। लोगों को सम्मान और उनका देना और उनका विश्वास बढ़ाना हासिल हो, इस नीयत के साथ हम सब लोग आगे बढ़े हैं। तो सपा, बसपा, कांग्रेस क्या करती हैं, इनके किसी भी गतिविधि से भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक या हमारे परिणाम जो आने वाले हैं उस पर कोई असर पड़ने वाला नहीं
असेंबली सेशन चल रहा है, लगातार विपक्ष आप लोगों को घेर रहा है महंगाई के मुद्दे पर, अजय मिश्र टेनी जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री उनके इस्तीफे की मांग को लेकर, तो क्या आपको लग नहीं रहा चुनाव में ये सब मुद्दे जब विपक्ष लेकर जाएगा तो उसका असर पड़ेगा?
है। देखिए, ये मुद्दे तो आ, मैं आ, ये सब मुद्दे हैं, इस पर काम सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में काम हो रहा है, एसआईटी अपना काम कर रही है, कानून जो होगा वो अपना काम कानून करेगा और करते हुए दिख भी सरकार रही है, इसमें भी कहीं लोग देखते हैं। तो इसीलिए ये मुद्दे चलने वाले नहीं हैं। जो सकारात्मक बातें हैं, इनकी नेगेटिविटी से हम मैं कोई मैं उस पर मैं जवाब नहीं देना चाहता, लेकिन जो अपने सकारात्मक मुद्दे हैं, नौकरी उपलब्ध कराना, किसानों को सम्मान निधि उपलब्ध कराना, गांव-गांव परिवारों को शौचालय उपलब्ध कराना, जल से नल से जल उपलब्ध कराना, बिजली उपलब्ध कराना, तो मैं समझता हूं कि दिव्यांगजन से लेकर बुजुर्ग और निराश्रित महिलाओं को पेंशन बढ़ाना, तो ये सब उपलब्धि है। इन सब चीज़ों को लेकर हम लोग जाएंगे और साथ में अपनी जो आध्यात्मिक, अपनी जो सांस्कृतिक जो ताकत है, अपनी परंपराएं हैं, उनका संवर्धन, संरक्षण, यह भी जो हमारी पार्टी के समय में हो रहा है, तो लोग देखते हैं लोगों को क्या चाहिए, डेवलपमेंट चाहिए, नौकरी चाहिए, माफिया राज समाप्त हो, कानून व्यवस्था और कानून व्यवस्था का राज हो, यह चाहिए, नौकरी चाहिए, और इन सब चीज़ों को हमारी सरकार ने दिया है।
तो ये आपने सुना क्या कहना है बीजेपी विधायक पंकज सिंह का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि यूथ को डिवीजन नहीं चाहिए, जो लोग जिन्ना का नाम लेकर पॉलिटिक्स कर रहे हैं ऐसे लोगों को आज का युवा पसंद नहीं करता। और बीजेपी जब चुनाव में जाएगी तो उन्होंने जो योजनाएं शुरू की हैं जिसका लाभ लोगों को मिला है, इन सारे मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएगी और पूरी तरीके से वो आश्वस्त हैं कि बीजेपी दोबारा सत्ता में वापस आएगी। कैमरा प्रमोद के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।